Sadguru देव का जो देह त्याग है वह देह त्याग मृत्यु के रहस्य का, मृत्यु के रहस्य का आध्यात्मिक संकेत कर रहा है, आध्यात्मिक संकेत कर रहा है। योगी वही है, योगी वही है जो मृत्यु को, जो मृत्यु को अपने अधिकार में रखकर, मृत्यु को अपने अधिकार में रखकर जब चाहे शरीर से निकल जाए। जो शरीर छोड़कर अपने भावों को प्रकट करता हो, मरकर, मरकर फिर मरना नहीं, मरकर फिर मरना नहीं, उत्तम मरण कहाए, उत्तम मरण कहाए। मृत्यु क्या है? Sadguru देव ने कहा यह जो मृत्यु है, यह जो मृत्यु है एक योगी के लिए तो एक क्रीड़ा मात्र है, खेल मात्र है और कुछ नहीं। Sadguru का देह त्याग मृत्यु के रहस्य का आध्यात्मिक संकेत कर रहा है।
जाना कहाँ है, किधर से जाना है, किस मार्ग से आए हैं, जाना किधर है, किस प्रकार एक योगी, किस प्रकार एक योगी अपनी चेतना का ऊर्ध्वमुखी विकास कर लेता है, किस प्रकार से एक योगी मन और प्राण से परे, प्रकृति से परे की छलांग लगा लेता है। सदगुरुदेव कहते हैं, प्रकृति पर विजय, प्रकृति पर विजय प्रकृतिवादी नहीं करता, प्रकृति पर विजय प्रकृतिवादी नहीं करता, प्रकृति पर विजय तो अध्यात्मवादी करता है, अध्यात्मवादी करता है। जिसे मृत्यु का ज्ञान नहीं, जिसे मृत्यु का ज्ञान नहीं, प्रकृति के प्रबल चक्र को, प्रकृति के जिससे शरीर बना है, और केवल शरीर ही नहीं बना है, जिससे संसार बना है। मूल में तो तीन ही तत्व हैं, जिन्हें हम सत्व, रज और तम कहते हैं। प्रकृति त्रिगुणात्मिका है। वंदना में हम गाते हैं, प्रार्थना करते हैं, गुरु शिष्य हम प्रभु की शरण में, भक्ति अपनी दीजिए, भक्ति अपनी दीजिए, शीघ्र प्राकृत, शीघ्र प्राकृत त्रय गुणों को दूर हमसे कीजिए। Sadguru के शब्द शब्द में, सदगुरुदेव के शब्द शब्द में अनंत अनुभव भरा पड़ा है। एक शब्द गुरुदेव का ताको अनंत विचार।
हर एक शब्द में, हर एक शब्द में हमारे कल्याण की गति है, हमारे कल्याण का मार्ग है, हमारे कल्याण के मार्ग का प्रकाश है। सद्गुरुदेव के शब्द शब्द में, स्वर स्वर में संपूर्ण विश्व की मानवता का ही कल्याण है। प्रकृति बड़ी शक्तियों वाली है, बड़ी व्यापक शक्ति है। मृत्यु के समय प्रकृति का चक्र प्रबल हो गया और शरीर को संभालना कठिन हो गया। हमने मृत्यु के दुख का अनुभव किया है। एक बार किया हो तब ना, हमने मृत्यु के दुख का अनुभव किया है। कितनी बार? कोई गिन नहीं सकता। अनंत अनंत जन्म और जीवनों से जन्म और मरण का, जन्म और मरण का यह क्रम चला आ रहा है। इसीलिए जब प्राणों पर संकट आता है, इसीलिए जब मृत्यु सामने दिखती है, तब सभी घबरा जाते हैं। प्राणों पर आए संकट को दूर करना चाहते हैं। क्यों मृत्यु दुखदाई लगती है? क्यों प्राणों पर आए संकट को हम दूर करना चाहते हैं? क्यों? क्योंकि हमको पता है, हमने इसका अनुभव किया है कि मृत्यु कितनी पीड़ादायक होती है, मृत्यु कितनी कष्टदायी होती है। एक बार थोड़ी शरीर छूट गया है। अनंत अनंत जन्म और जीवनों से, अनंत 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 जन्म और जीवनों से यह सब घटित होता चला आ रहा है। और ये सारे संस्कार कहाँ स्थित हैं? एक चित्त है।
आत्मा के कार्य के लिए प्राकृतिक एक बाह्यकरण है, और केवल बाह्यकरण ही नहीं है, केवल इंद्रियों का ही समूह नहीं है, केवल शरीर संघात ही नहीं है, एक अंतःकरण है जो चार प्रकार का है: मन, बुद्धि, चित्त और अहंकार। हमारे चित्त में जो अंतःकरण है उसमें अनंत अनंत जन्मों के, अनंत अनंत जन्मों के, अनंत अनंत जन्मों के सुख के, दुख के, भोग के संस्कार दबे भरे पड़े हैं। वो चित्त है, जैसे चित्रपट है, वो कैमरा है, वस्तुओं को खींच रहा हो, अपने भीतर स्थित कर ले रहा हो। वो चित्त है, वो केवल चित्त ही नहीं है, वो चित्रपट है, वो कैमरा है। अनंत अनंत जन्मों का संस्कार उसमें निहित है। ईश्वर ने ऐसा कैमरा लगाया है, ईश्वर ने ऐसा कैमरा लगा दिया है चित्त के रूप में सुखों, दुखों, भोगों, पदार्थों, संबंधों का जो संस्कार है, शुभ अशुभ, सुख दुख से भरा हुआ, वह सब हमारे चित्त में ही स्थित है, चित्त में ही स्थित। इसीलिए जब भी प्राणों पर संकट आता है तो जो संस्कार सूक्ष्म रूप से चित्त में दबे भरे पड़े हैं, वो संस्कार उभर कर सामने आ जाते हैं। वो सिग्नल दे देता है, देखो तुम्हारा शरीर छूटा था, देखो देखो तुम्हारा शरीर छूटा था, पुनः वैसा ही अवसर आ रहा है। सिग्नल मिल जाता है। चित्त मन का इतना घनिष्ठ संबंध है, मन को नहीं पता ये संस्कार चित्त में स्थित हैं, दबे भरे पड़े हैं।
वो सिग्नल मिल गया और वह सतर्क सावधान हो गया। मृत्यु सैया पर पड़ा व्यक्ति भी, मृत्यु सैया पर पड़ा व्यक्ति भी, जब तक श्वास है तब तक आस है। जन्म और मरण की वेदना का हमने अनुभव किया है। माँ के गर्भ में हमें कितना कष्ट मिला, मलमूत्र से भरे शरीर में हम उल्टे लटक गए। गर्भस्थ शिशु न जाने कितनी बार बेहोश हो जाता है। घोर अंधेरे में माँ से कई गुना ज्यादा कष्ट भोगता है गर्भस्थ शिशु। गर्भस्थ शिशु न जाने कितनी बार बेहोश हो जाता है। प्रभु से प्रार्थना करता है, बाहर निकालो प्रभु, आपकी भक्ति करूंगा। अंधेरा हमें पसंद नहीं है, अंधेरा अंधेरा हमें पसंद नहीं है। गर्भ माही, गर्भ माही कौल किन्हा, प्रभु के भक्ति की। मैं प्रभु की भक्ति करूंगा, अंधेरे से बाहर निकालो प्रभु। अंधेरा हमें पसंद नहीं है, हम प्रकाश के साथ ही रहना चाहते हैं। अनंत अनंत जन्म और जीवनों से नाना प्रकार के सुखों को, दुखों को, भोगों को, पदार्थों को, संबंधों को हम भोगते चले आ रहे हैं। मैं, तू, यह, वह, मेरा, तेरा, ये सब संस्कार, सुख दुख के, भोग के, वासना के, ये सारे संस्कार हमारे चित्त में ही दबे भरे पड़े हैं। अतति निरंतरम कर्म फलानि प्राप्नोति वा स आत्मा। जो निरंतर कर्म फलों को, जो निरंतर कर्म फलों को प्राप्त करने की इच्छा से सुदृढ़ है, वही आत्मा है। कहाँ कहाँ है आत्मा?
कहाँ कहाँ है आत्मा? जहाँ जहाँ इच्छा शक्ति है, जहाँ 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 ज्ञान शक्ति है, जहाँ जहाँ प्रयत्न की शक्ति है और प्रकृति का संबंध है, तब वहाँ सुख दुख और द्वेष का भी अनुभव हो रहा है। सदगुरुदेव ने, vihangam yoga के प्रणेता सदगुरुदेव भगवान ने, ये जीवन है क्या, ये मरण है क्या, जन्म मरण के चक्र से कैसे कैसे उन्मुक्त हुआ जा सकता है, प्रकृति से परे की छलांग लगाई जा सकती है, ये ब्रह्म विद्या vihangam yoga का विज्ञान है, ये Sadguru का विज्ञान है। सदगुरुदेव कहते, आज विश्व के वैज्ञानिक, बुद्धिजीवी, चिंतक, विचारक रहते तो देखते किस प्रकार से भारत का योगी स्व इच्छा से योग मुद्रा में स्थित होकर पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार योग मुद्रा में स्थित होकर अपने भौतिक शरीर का परित्याग करता है, भौतिक शरीर का परित्याग करता है, मृत्यु से परे पदार्थों का अनुभव कर लेता है, जन्म और मरण के बंधन से सर्वथा के लिए मुक्त हो जाता है। मैं तो कुतूहल मात्र में मुक्ति द्वार से आए, मैं तो कुतूहल मात्र से मुक्ति द्वार से आए। वही शब्द का द्वार है, चेतन चेतन जाए। वह ज्ञान विसरा नहीं, स्मरण होय मोहि आए। यह महिमा प्रभु जानिए, भक्तन उर बस आए, भक्तन उर बस आए। पूर्ण रूप में जानता ब्रह्म चक्र विस्तार। कौन कह सकता है ये? वही कह सकता है, वही उद्घोषणा कर सकता है जिसने sadhana की अतल गहराई में पहुंचकर अध्यात्म के सर्वोच्च शिखर का स्पर्श किया हो।
vihangam yoga के ज्ञान की यही विशिष्टता है। Sadguru के ज्ञान की यही विशेषता है। लिखा लिखी की है नहीं, लिखा लिखी की है नहीं, देखा देखी बात। लिखा लिखी की है नहीं, देखा देखी बात। दुल्हा दुल्हा दुल्हन मिल गए, फीकी पड़ी बारात। तो देखा है, जिसने देखा है उस परम सत्य को, जिसने sadhana की अतल गहराई में पहुंचकर अध्यात्म के सर्वोच्च शिखर को प्राप्त किया है, जिसने परम सत्य की अनुभूति की है। किस आधार से? बाह्य रूप से नहीं, भौतिक रूप से नहीं, आत्मिक रूप से, आध्यात्मिक रूप से, जिन्होंने समस्त तत्वों का प्रत्यक्ष किया हो, देखा हो उसे।